Hey guys welcome to our channel my name is Afsar and you watching technical Afsar YouTube channel तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे go share WhatsApp link problem के बारे में। तो अगर आप go share use कर रहे हो और यहाँ पर आपका whatsapp लिंक नहीं अगर हो रहा है तो इसके बारे में आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट बताऊंगा कि एक्चुअल में क्या प्रॉब्लम है और क्यों आपका whatsapp लिंक नहीं हो रहा है। तो आपको इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। सबसे पहली बात तो भाई काफी सारे लोगों ने तो ये बताया है कि ये जो प्रॉब्लम है यूट्यूब पर अलग अलग तरीके की वीडियोस बन रही है, कोई अपना कुछ ओपिनियन रख रहा है, अपना कोई कुछ ओपिनियन रख रहा है। बट यहाँ पर मैं आपको सिंपल सी चीजें बताऊंगा। सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं कि एक्चुअल में प्रॉब्लम हो कैसे रहा है। तो इसके लिए ना सबसे पहले हम चले जाएंगे अपने स्टेट वाले ऑप्शन के अंदर। आपको अपना अकाउंट को यहाँ पर पहले लॉगिन करना होता है। डेफिनेटली आप अगर इसको यूज कर रहे होंगे तो आपने ऑलरेडी लॉगिन कर रखा होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर लॉगिन टू whatsapp वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना होता है। यहाँ पर ये जो लिंक दिख रहा है इसको कॉपी करना होता है। उसके बाद उसके बाद क्या है तो अगेन मैं आपको यहाँ पर इसको हम कॉपी नहीं कर, नहीं करेंगे। एक एक चीज मैं आपको बताता हूँ। देखो आप नीचे एक देख सकते हैं कि क्या यहाँ पर चीज आ रही है। तो हमने इसको लिंक को कॉपी किया है। अब हम चलेंगे अपने whatsapp के अंदर एंड whatsapp के अंदर आने के बाद यहाँ पर हम अपने एक कॉन्टैक्ट के ऊपर इस लिंक को शेयर कर देंगे। जैसे मैंने इस कॉन्टैक्ट को लिया एंड यहाँ पर इस लिंक को हमने लॉन्ग प्रेस करके शेयर कर दिया। अब शेयर करने के बाद मैं अपने दूसरे whatsapp के अंदर जाता हूं एंड जाने के बाद यहाँ पर मैं इसको ओपन करता हूं। उस लिंक को ओपन करने के बाद आपके पास एक क्यूआर कोड आ जाता है। तो आपको अपने whatsapp के अंदर आना होता है, थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना होता है एंड लिंकेड डिवाइसेस के ऊपर क्लिक करके लिंक का device के ऊपर आप क्लिक करेंगे, यूज मोबाइल डेटा, एंड उस क्यूआर कोड को अगर आप यहाँ पर स्कैन करने की कोशिश करेंगे लाइक this, तो यहाँ पर जैसे आप स्कैन करते हो तो आपको बता देता है कि भाई try again later या फिर जो भी प्रॉब्लम हो रहा है could not link device. तो एक्चुअल में ये प्रॉब्लम क्यों हो रहा है, अब मैं आपको इसका सोल्यूशन या फिर इसका मैं आपको रीजन देने वाला हूं। सबसे पहले यहां पर आप ऊपर देख सकते हैं your devices were logged out due to an unexpected issue. तो भाई कुछ इशू के वजह से तो डायरेक्टली यहाँ पर लॉग आउट हो चुका है। मे बी कि ये whatsapp के अंदर कोई इशू चल रहा हो तो इसके वजह से भी दिक्कत हो सकती है। इसके अलावा अगर ये दिक्कत नहीं है तो फिर कौन सी दिक्कत हो सकती है, तो इसके लिए हम चलेंगे go share के वेबसाइट या फिर ऐप के ऊपर। एंड यहाँ पर आने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं unable to log in into WhatsApp, click here to view this solution. तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये बताएगा unable to log in into WhatsApp, click here to view the solution, have you encourage following problem. अगर आपको ये वाला अगर प्रॉब्लम अगर हो रहा है या फिर ये वाला अगर आपको प्रॉब्लम अगर हो रहा है या फिर इस तरीके का अगर आपको अगर प्रॉब्लम अगर हो रहा है तो नीचे इसका सोल्यूशन लिखा हुआ है। अब सॉल्यूशन वन के अंदर है every ten minute go to the go share platform and click the log in to WhatsApp offline button. तो हर दस मिनट के बाद आपको जाना है go share के एप्लीकेशन के अंदर और whatsapp के जो ऑफलाइन बटन है उसको आपको जनरेट करना है and access a new login link, और आपको अपना नया लिंक लॉगिन करना है, ऑनलाइन वाला नहीं ऑफलाइन वाला। उसके बाद ये बोल रहा है कि भाई keep looping until the login is successful which usually take two to three times. If the network speed is poor it may take multiple times. तो इनका यही कहना है कि अगर आपको लॉगिन करने में कोई दिक्कत हो रही है तो हो सकता है कि ये आपके नेटवर्क, कमजोर नेटवर्क की वजह से इश्यू हो रहा है, या फिर आप दो से तीन बार इसको ट्राई करो, मे बी आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। इसके में भी अगर आपका सॉल्व नहीं होता है तो सेकेंड सोल्यूशन भी यहाँ पर मेंशन है, please try to install go share app and log in in through the app. तो उसके बाद यहाँ पर आपको डाउनलोड go share के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपके पास एक ऐप आपको दे दी जाएगी। यहाँ पर ये बता रहा है कि भाई डाउनलोड एनीवेयर, तो आप अगर चाहो तो यहाँ पर ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। जैसे आप ऐप को डाउनलोड करेंगे, इसके आगे वाला प्रोसेस मैं आपको नहीं बताऊंगा, आप इसको ट्राई कर सकते हो, बिकॉज सोल्यूशन यहाँ पर वेबसाइट के ऊपर ही मेंशन है, कोई बनाई बात नहीं है। यहाँ पर मैंने आपको जो बताया वो कंप्लीटली यहाँ पर वेबसाइट के थ्रू ही बताया है। उसके बाद यहाँ पर दूसरी तरफ एक चीजें मेंशन है, if WhatsApp ask to try again later please wait for the QR code, मतलब कि आप अपना दूसरा क्यूआर कोड ये जनरेट करो, या फिर उसके अलावा भी यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ और भी कुछ चीजें। जैसे कि मैं अभी जस्ट यहाँ पर लॉगिन के लिए गया था, तो हम अगेन यहाँ पर go share के ऊपर क्लिक करेंगे एक बार। तो यहाँ पर ये देखो, ये बता रहा है कि भाई ये जो प्रॉब्लम है go share के अंदर चलती रहती है और ये क्यों चल रही है उसके पीछे का रीजन go share वालों को पता है, बट यहाँ पर आपको एक ही काम करना है, आपको अगेन एंड अगेन ट्राई करना है। इफ अगर आपका नेटवर्क सही नहीं है तो आपको उसको आ, सही करना है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ऑनलाइन का आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो आपका ये ऑफलाइन होना चाहिए, ये आपको पता होना चाहिए। इस तरीके से आप अपने go share को अपने whatsapp के साथ लिंक कर सकते हो। सो होप करता हूं कि आपको सारी चीजें समझ में आ चुकी होंगी। तो भाई जस्ट वेट करो, चिल करो, बाद में आप ट्राई कर लेना, या फिर कोई नए अपडेट के अंदर हो सकता है फिक्स भी कर दे, या फिर हो सकता है कि whatsapp के अंदर अभी कुछ प्रॉब्लम चल रही है, कुछ ग्लिच बग चल रहा है जिसकी वजह से इशू हो रहा है, तो दिक्कत वाली बात नहीं, थोड़े टाइम के बाद ट्राई करना, मे बी आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। सो होप करता हूं कि आपको वीडियो बढ़िया लगी होगी, सारी चीजें आपको समझ में आ चुकी होंगी। अगर आपको वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। इसी तरीके के और इन्फॉर्मेटिव एंड अमेजिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को से ऑन कर दो। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.